एक ऐसा फ़ोन चाहते हैं जिसमें एक अच्छा कैमरा हो, एक अच्छा गेमिंग प्रोसेसर हो, एक अच्छा बैटरी बैकअप हो, लेकिन समझ नहीं आ रहा कि कौन सा फ़ोन लिया जाए। क्या Samsung Galaxy A zero six phone ठीक रहेगा या Samsung Galaxy F zero five लिया तो कौन सा फ़ोन लिया जाए, समझ नहीं आ रहा। तो फिर आप सही जगह हैं, क्योंकि मैं इस वीडियो में फुल रिव्यू दूंगा और बताऊंगा कि इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा। तो चलिए फिर बिना किसी देरी की वीडियो की शुरुआत सबसे पहले Samsung Galaxy F zero five phone से करते हैं। इस फ़ोन के बॉक्स में हमें हमारा फ़ोन कुछ manual guide, SIM ejector, tool kit, एक C to C type cable ही देखने को मिलती है। जी हाँ, इस फ़ोन के बॉक्स में हमें चार्जर देखने को नहीं मिलता है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी किए इस फोन के लुक एंड डिजाइन की बात करें, जो कि इस फोन की बैक में डुअल कैमरा सेटअप के साथ एक फ्लैश लाइट देखने को मिलती है। बैक में लेदर बॉडी के साथ प्लास्टिक फ्रेम देखने को मिलेगा। ओवरऑल लुक वाइज देखने में ये फोन काफी बढ़िया लग रहा है। इस फोन के वेट की बात की जाए, जो कि इस फोन का वेट 195 ग्राम्स है। साथ ही में इस फोन में हमें 8.8 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। वैसे हैंडी तो है ये फोन। तो चलिए अब इस फोन के डिस्प्ले की बात की जाए, जो कि इस फोन में हमें P L S L C D panel देखने को मिलता है। साथ ही में इस फोन के डिस्प्ले में 262 पीपीआई डेंसिटी का resolution 82.1%, screen to body ratio 6.7 inches का स्क्रीन साइज देखने को मिलता है। ओवरऑल काफ़ी डिसेंट सी डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि बजट के 4G phone में देखने को मिलती है। तो चलिए फिर अब क्यों ना इस फ़ोन के प्रोसेसर की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें MediaTek Helio G85 processor देखने को मिलता है विद 12 नैनोमीटर चिपसेट, जो कि हमारी गेमिंग परफॉर्मेंस को काफ़ी एनहांस कर देता है। साथ में इस फोन में हमें एंड्रॉइड 14 वर्जन 4 जीबी तक वर्चुअल रैम एक्सटेंड मेमोरी, सिर्फ फेस लॉक यानी कि फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही में ही dual SIM plus SD card SIM slot देखने को मिलता है। बाकी इस फोन में सिंगल स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, यानी कि ऑडियो एंड स्पीकर परफॉर्मेंस तो डिसेंट रहेगी इस फोन की। इस फोन में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जो कि four G B RAM and sixty four G B internal storage है। तो चलिए अब इस फोन के कैमरा फीचर्स की बात की जाए, जो कि इस फोन में हमें डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि 50 मेगापिक्सल का main camera with 1.8 aperture rate है। दूसरा में 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है विद 2.4 अपर्चर रेट। इस फोन का कैमरा 1080p 60 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है। सेल्फी कैमरा की बात करें, जो कि इस फोन में हमें 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा विद 2.0 अपर्चर रेट। साथ ही में इस फोन में हमें LED flash, HDR, panorama, food, night, slow motion, hyper lapse mode जैसे कैमरा फीचर्स भी देखने को मिलते हैं। इस फोन का कैमरा 10x जूम तक सपोर्टेड है। ओवरऑल इस बजट के हिसाब से काफ़ी बढ़िया कैमरा परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। इस फोन का कैमरा डे लाइट के साथ नाइट फोटोग्राफी के लिए भी बेस्ट रहेगा।
Indoor and outdoor camera performance भी इस फ़ोन की काफ़ी बढ़िया है। तो चलिए, ये तो थे इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स। तो फिर अब क्यों ना इस फ़ोन के बैटरी बैकअप की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलती है। ये फ़ोन ट्वेंटी फाइव वोट की चार्जिंग सपोर्ट करता है। नॉर्मल यूसेज करें तो इस फ़ोन का बैटरी बैकअप आसानी से थर्टीन टू फोर्टीन आवर्स तक का रहेगा। फाइनली तो फिर अब क्यों ना इस फ़ोन के प्राइसिंग की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जो कि four G B RAM and sixty four G B internal storage, जिसका प्राइस सिक्सटी फाइव हंड्रेड है। ये फ़ोन एक ही कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। तो चलिए फिर ये तो थे इस फ़ोन के सभी स्पेसिफिकेशंस। तो फिर अब क्यों ना इस फ़ोन को साइड में रखा जाए और बढ़ा जाए हमारे दूसरे फ़ोन की ओर, जो कि Samsung Galaxy A zero six phone है। इस फ़ोन के भी बॉक्स में हमें हमारा फ़ोन कुछ manual guide, SIM ejector, tool kit, एक C to C type cable ही देखने को मिलती है, यानी कि चार्जर तो इस फ़ोन के साथ में भी देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए फिर बिना किसी देरी किए इस फ़ोन के भी लुक एंड डिज़ाइन की बात करें, जो कि इस फ़ोन के भी बैक में हमें डुअल कैमरा सेटअप के साथ एक फ्लैश लाइट देखने को मिलती है। बैक में शाइनिंग प्लास्टिक बॉडी के साथ प्लास्टिक फ्रेम देखने को मिलता है। इस फ़ोन में हमें इन्वर्टेड साइड बॉर्डर्स देखने को मिलते हैं। तो चलिए अब इस फ़ोन के वेट की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन का वेट 186 ग्राम्स है। साथ ही में इस फ़ोन में हमें 8 एम एम की थिकनेस देखने को मिलती है। ओवरऑल लुक वाइज देखने में भी ये फ़ोन काफ़ी बढ़िया लग रहा है, हैंडी भी है ये फ़ोन। तो चलिए फिर अब क्यों ना इस फ़ोन के डिस्प्ले की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में भी हमें P L S L C D panel देखने को मिलता है। इस फ़ोन की डिस्प्ले हमें 262 पीपीआई डेंसिटी का resolution 83.8 percent, screen to body ratio 6.7 inches का स्क्रीन साइज देखने को मिलता है। यानी कि इन दोनों फ़ोनों की डिस्प्ले में तो इतना कोई खास डिफरेंस तो नहीं है। तो चलिए फिर अब क्यों ना इस फ़ोन के प्रोसेसर की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में भी हमें MediaTek Helio G eighty five processor देखने को मिलता है विद 12 नैनोमीटर चिपसेट, यानी कि गेमिंग परफॉर्मेंस तो इन दोनों फ़ोनों में सेम ही रहेगी। साथ ही में इस फ़ोन में भी हमें एंड्रॉइड 14 वर्जन, फोर जी बी तक virtual RAM extend memory, side mounted fingerprint sensor के साथ face lock, dual SIM plus SD card SIM slot देखने को मिलता है। बाकी इस फोन में भी सिंगल स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, यानी कि ऑडियो एंड स्पीकर परफॉर्मेंस तो इस फोन में भी डिसेंट रहेगी। तो चलिए फिर अब इस फोन के कैमरा फीचर्स की बात की जाए, जो कि इस फोन में भी हमें डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि 50 मेगापिक्सल का main camera with 1.8 aperture rate है। दूसरा 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है विद 2.4 अपर्चर रेट। इस फोन का कैमरा 1080p 60 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है। सेल्फी कैमरा की बात करें, जो कि इस फोन में भी हमें 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा विद 2.0 अपर्चर रेट। साथ ही में इस फोन में हमें LED flash, HDR, panorama, food, night, slow motion, hyper lapse mode जैसे कैमरा फीचर्स भी देखने को मिलते हैं।
इस फ़ोन का कैमरा 10x जूम तक सपोर्टेड है। ओवरऑल इन दोनों फ़ोनों की कैमरा परफॉर्मेंस में भी कोई खास डिफरेंस तो नहीं है। इन दोनों फ़ोनों का कैमरा डेलाइट के साथ नाइट फोटोग्राफी में भी बेस्ट रहेगा। Indoor and outdoor camera performance भी काफ़ी बढ़िया है। तो चलिए फिर अब क्यों ना इस फ़ोन के भी बैटरी बैकअप की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में भी हमें 5000 हज़ार बैटरी देखने को मिलती है। ये फ़ोन भी 25 वोल्ट की चार्जिंग सपोर्ट करता है। नॉर्मल यूसेज करें तो इस फ़ोन का भी बैटरी बैकअप आसानी से 13 टू 14 आवर्स तक का रहेगा। तो चलिए फिर अब क्यों ना इस फ़ोन की भी प्राइसिंग की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं। पहले फोर जी बी रैम है sixty four G B internal storage जिसका प्राइस टेन थाउज़ेंड है। दूसरा four G B RAM and one twenty eight G B internal storage जिसका प्राइस इलेवन थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड है। हमें दोनों ही वेरिएंट्स पर ऑनलाइन स्टोर्स पर फाइव हंड्रेड का क्रेडिट का डिस्काउंट भी देखने को मिलता है। ये फ़ोन तीन कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। तो चलिए फिर ये तो थे इस फ़ोन के सभी स्पेसिफिकेशंस। अब बात करते हैं कि इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा। सबसे पहले प्राइसिंग की बात करें, जो कि प्राइस में तो काफ़ी डिफरेंस है। डिस्प्ले परफॉर्मेंस, कैमरा, प्रोसेसर तीनों में कोई खास डिफरेंस तो नहीं था। बैटरी बैकअप भी इन दोनों फ़ोनों का सेम ही था। लुक्स में सिर्फ़ डिफरेंस था, बाकी सब कुछ तो इन दोनों फ़ोनों में सेम ही था। तो फिर अब सोच क्या रहे हो, ये Samsung Galaxy F05 phone ही एक allrounder best budget friendly phone रहेगा। बाकी let me know in the comment section आपको इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट लगा।